कि एफ्रेंट्स वेल्कम तो मैं आज आपके लिए विडियो इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि जो आपका एक इवेंट आया है वह कैसे करना है और वह इवेंट किया है वो हम इस वीडियो में देख लेते हैं तो सबसे पहले हम जाते हैं अपने इस्टामेकर तो सबसे पहले तो आपको अपना जो फोन का जो स्टार मेकर वर्जिन है वो अपको अपडेट कर लेना है अगर आप स्टार मेकर या फिर स्टार मेकर लाइट जो भी अपडेट करना चाहते हैं आप कर लीजिएगा अपडेट के बाद ही आपको यह नौटिफिकेशन दिख अगर आपका डेट नहीं है तो वहां पर आपका नोटिफिकेशन सर नहीं कर रहा है तो हम चलते हैं जाते हैं नौτιफिकेशन में जन्ह versch bipartisan जैसे चाएंगे तो यहां पर देखिए शारिम नोटिफिकेशन आया हुआ है ठीक है तो यहां पर देखिए बिग फैमिली इवेंट कमिंग जॉइन नाव ओके यहां पर देखिए यहां पर आपका भी सो नहीं कर रहा है हो सकता है कल आपका सो करने लगेगा क्योंकि यहां पर देखिए बिग प्लेयर्स बैटल यहां पर दिखाई दे रहा है ओके तो स फेमिली bankruptcy ठीक है तो फेमिली पीक का मतलब है कि जो प्रण व Gibson करना है तो नाौ व्यार लॉडिंग फेमिली पीक कै इंवेंट फार नॉन एजन्सी ब्रोटकॉस्टर इन लाइब रवी रूम यानि कि जो यहां पर verified broadcaster नहीं है agency में उनके लिए भी यहाँ पर जो है we are holding family pk event for non agency broadcasters in live room यहाँ पर दे रखा है if you are broadcaster or you are want to do live room pk come and register here okay अगर आपके पास verified singer का tag है या मतलब जो agency वाले हैं और agency वालों के पास अगर जो है agency broadcast का जो है नहीं है non agency broadcasters से उनके लिए अभी जो event है वो hold रखा गया है बट जो हमारा जिनके पास tag है agency से भी है या वैसे भी tag है तो यह event उनके लिए है ठीक है तो इसमें क्या है कि अगर आप जीतते हैं या फिर हारते हैं तो उससे आपको दोनों में ही आपको diamond मिलना है ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो win किया है केवाल उसी को मिलेगा लेकिन यहां पर process क्या है वोथ विनर और लोजर कुट गिट diamonds bonus आप ऊछाए जो भी आप बिसिक टार्गेट दिया होता है जो भी आपका ंट होता है तक सुल में अगर आप टार्गेट कंप्लीट कर लेते हैं तो उस घार्गेट कंप्लीट करने के बाद आपको आप हार है या जीतें दोनों को same diamond आपको मिलेगा जो है star maker की तरफ से ठीक है अगर आपको कोई भी problem हो रही है इन सब चीजों में आपको diamond वगेरा कैसे मिलेगा कैसे नहीं यह क्या करना है non-vip non-verified broadcaster और verified broadcaster कुछ भी आपको problem हो रही है तो आप यहाँ पे जो यह जो वाटसब नंबर है इनसे भी contact कर सकते हैं यहाँ पे आपको query कर सकते हैं जो कि यहाँ पे नंबर आपको दिया गया है फिलहाल आपको यहाँ पे क्या करना है कि आपको यहाँ पे एक form फिल कर देना है अगर आप verified broadcasters हैं और आप भी PK event करना चाहते हैं मालग किसी के साथ तो आप यहाँ पे form फिल कर दीजेगा तो यहाँ पे आपको अपने इस्टार में करके ID डाल देनी है और यहाँ पे are you verified broadcaster or not ठीक है यह लिखा है you will have a tag if you are verified broadcaster तो यहाँ पे I am a verified broadcaster I am not verified broadcaster but I did live and I want to join the PK event यानि इसमें कह रहा है कि अगर आप live broadcasters हैं तो I am a broadcasters यह लिखे नहीं है तो यहाँ पे लिखे कि मैं नहीं हूं लेकिन मैं PK event में participate करना चाहता हूं यह वाला कर ले और I never done live but I want to PK तो इसमें आप जो अगर आप पहली बार लाइब में PK करने जा रहे हैं तो आप यह वाला भी कर सकते हैं जो daily verified broadcaster है यानि कि जो daily ही live आते हैं वो इस पर टिक करेंगे जो यहाँ पे tag नहीं है फिर भी चाहते हैं कि मुझे live करना है और PK वाला जो event है उस पर participate करना है तो वो इस पर कर देंगे जिन लोगों के मतलब जिन्होंने आज तक live open नहीं की है और tag भी नहीं है तो वो करने चाहते हैं PK तो वो यह वाला option डाल देंगे ठीक है तो यह हो गया आर यू फैमली कैप्टन अगर आप फैमली कैप्टन हैं तो यस लिखिएगा और यहां पर आर यू फैमली कैप्टन आर यू फैमली कैप्टन सेम इंसर इसमें दे रखा है आप दोनों में सेम डाल दीजेगा कि आप कैप्टन है या नहीं है ठीक है और what's your WhatsApp नमबर तो डाल दीजेगा what is your family ID आपकी जो family ID है आप वो डाल दीजेगा फैमली का जो भी नाम है आप वो यहां पर डाल दीजेगा and PK event में आप किस दिन participate करना चाहते हैं यहां पर days भी दे रखे हैं कि 24 जून से लेकर के 30 तक है तो यहां पर आपको क्या करना है कि जो भी date को आपको 24 को लेना है 25 को लेना है या 30 को लेना है जिस भी दिन आपको लेना हो आप वो days यहां पर टच कर सकते हैं okay and यह करने के बाद आपका जिस भी दिन जो वो होगा PK वाला event होगा आप वहां पर participate कर लेंगे and उसे दिन आपका जो है PK कर सकेंगे इसके बाद आपको यहां पर submit कर देना है ठीक है तो ज्यादा कुछ नहीं है कई लोगों ने बोला यह तो बहुत simple था फिर भी कई लोगों ने बोला था कि मैं समझ नहीं आ रहा है इसलिए वीडियो मैंने बना दी है बाकि जिनको समझ कुछ आ गया है वह अच्छी बात है और जिनको नहीं आया है वह वीडियो देख लीजेगा तो वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक कर लीजेगा चैनल पर नय हो तो सस्क्राइब कर लीजेगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद